वो कौन से संकेत होते हैं जो आपको क्लैरिटी देते हैं कि यूनिवर्स का टेस्ट अब ख़त्म होने वाला है? जी हाँ, बहुत स्ट्रॉन्ग साइन मिलते हैं। अगर ये आपको पता नहीं है तो इस वीडियो में आप जानने वाले हैं। कुछ ऐसे संकेतों के बारे में बात करने वाले हूँ जिससे कि आपको भी क्लियर हो पाएगा कि आपका टेस्ट खत्म होने वाला है या नहीं और आप इस जर्नी में अभी कहाँ तक पहुँचे हैं। अगर आप कोई भी बहुत बड़ी विश मैनिफेस्ट कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। बिल्कुल परेशान नहीं होना है अगर आप बहुत टाइम से टेस्ट देते आ रहे हैं तो। अगर ये संकेत मिल रहे हैं तो ये क्लियरिफिकेशन है कि आपका टेस्ट खत्म होने वाला है और अब आपके जीवन में आपके विश एंटर करने वाली है। तो वो कौन से संकेत होते हैं सब कुछ बताने वाली हूँ। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। Hello and hi to all my beautiful soul family, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल easylife111 के ऊपर। कैसे हैं आप सब, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज की वीडियो का टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग है क्योंकि इस वीडियो में आप जानने वाले हैं कि जब यूनिवर्स का टेस्ट ख़त्म होता है तो आपको किस तरह से वो संकेत देते हैं और तभी उन्हीं संकेतों के ज़रिए आपको पता चलता है कि परमात्मा की परीक्षा में आप पास हो चुके हैं और अब आपकी विश आपकी लाइफ में आ रही है। तो चलिए जान लेते हैं। बट आप इस चैनल पर नए आए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए इस तरह के वीडियो के लिए। बगल में बेल आइकन होगा जिसे ऑल पर प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि फ्यूचर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और सबसे पहले वीडियो का बेनिफिट्स आप ले पाएँ। तो पहला संकेत, अगर आप बहुत लंबी जर्नी तय कर चुके हैं, मतलब पहले तो जैसे हमारी लाइफ में लॉ ऑफ अट्रैक्शन आता है, हम बहुत खुशी-खुशी इसे फॉलो करना शुरू करते हैं, फिर हमें पॉजिटिव संकेत मिलते हैं, फिर एंजल नंबर्स दिखते हैं, फिर नेगेटिव संकेत मिलते हैं, फिर से पॉजिटिव संकेत, फिर से नेगेटिव किया जाता है। लास्ट में ये जो फोर्थ स्टेज है ना, जो सेकंड टाइम आपको नेगेटिव किया जाता है, ये होता है यूनिवर्स का टेस्ट। और इस लास्ट स्टेज पर कुछ भी हो सकता है, टेस्ट बहुत बड़े लेवल का भी हो सकता है। आपकी विश के अकॉर्डिंग जितनी बड़ी विश होगी उतना ही बड़ा आपका टेस्ट होगा। तो इस टाइम पे आपको धैर्य रखना होता है और साथ ही यूनिवर्स पे ट्रस्ट करना होता है। अब ये वाला जो टेस्ट का समय होता है ना, जब ये ख़त्म होने लगता है तो आपको कुछ बहुत पॉजिटिव संकेत मिलने शुरू हो जाते हैं, जिसमें पहला संकेत है, आपको पूरी जर्नी में ये ज़रूर फील होता होगा आप सोते जागते उठते बैठते बंधे हुए हैं, आपको ऐसा फील होता होगा कि आप किसी चीज़ में बंध गए हैं, आप इस चीज़ से निकल नहीं पा रहे हैं, मतलब ऐसा फीलिंग कि किसी ने जकड़ा हुआ है। आपको इन सारी चीज़ों से अचानक से मुक्ति मिल जाएगी। आपको इतना फ्री महसूस होगा, लगेगा जैसे आपको वो आज़ादी मिल गई हो, आपको वर्षों से कैद करके रखा गया हो और अचानक से फ्री छोड़ दिया जाए, उस तरह की फ्रीडम आपको महसूस होनी शुरू हो जाएगी। और जब भी ऐसा होना शुरू हो जाए तो आप समझ लीजिएगा कि अब आपकी विश आपको मिलने वाली है। दूसरा संकेत इस तरह से मिलता है कि आपके अंदर एक स्थिरता आ जाती है। आपने समुद्र को देखा है ना, कितनी ऊंची ऊंची लहरें होती हैं, लेकिन जब वो शांत पड़ जाता है तो समझ नहीं आता कि इसी समुद्र से इतनी ऊंची ऊंची लहरें आती हैं, यहाँ तक कि सुनामी भी। तो जब भी आपको लगे ना कि बहुत कुछ कर लिया आपने, बहुत लंबी जर्नी तय की, हो सकता है दो महीने, चार महीने, दो साल, चार साल, छः साल, अब कितने टाइम की जर्नी रही आपकी ये आपको पता है। जो ये लास्ट समय होता है ना, इतना इतना ज़्यादा पॉजिटिव होता है कि आप किसी को एक्सप्लेन ही नहीं कर सकते। ये समय आपका सबसे खूबसूरत समय होता है। इस टाइम पे आप इतना शांत हो जाते हैं ना, जैसे मैंने समुद्र को कहा, इतनी लहरें हैं फिर भी जब शांत होता है तो कैसा लगता है, बिल्कुल उसी तरह की शांति होती है आपके अंदर। आप में समुद्र की ताकत है, समुद्र जितनी गहराइयां हैं आप में, लेकिन जब आपके विश आपको मिलने वाली होती है तो बिल्कुल वैसे ही आप शांत भी हो जाते हैं। आपकी सोल को पता चल जाता है कि जिस कामयाबी के लिए आप संघर्ष कर रहे थे वो कामयाबी आपकी ज़िंदगी में आ रही है। तो अगर ये संकेत आपसे रेजोनेट हुए हैं तो बहुत खुश होने की ज़रूरत है। कॉन्ग्रेचुलेशन इन एडवांस, आपको पहले से ही बहुत सारी बधाइयाँ। आपकी विश अगर पूरी होने वाली है, इसमें से कोई भी एक संकेत आपसे मैच किया है तो। अगर आपको इस तरह की वीडियो पसंद है तो फ्यूचर में इस तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल से जुड़ जाइए। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कीजिए। एंड वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो आपके माइंड में तो मेरी इंस्टाग्राम आईडी है स्काई विंग्स ट्रिपल टू, वहाँ फॉलो कीजिए और अपने डाउट क्लियर कीजिए। मैं यूट्यूब पे आंसर नहीं कर पाती हूँ। तो खुश रहिए, हमेशा मुस्कुराते रहिए। God bless you and thanks for watching. Radhe Radhe.